ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस बार रक्षाबंधन पर बहुत ही अच्छा योग बना हुआ है। यह योग काफी सालों के बाद में ऐसा शुभ योग बना है जो सात राशि वालों की किस्मत बदल के रख देगा। सात राशि वाले विशेष ही लाभान्वित रहेंगे। साथ ही श्रावण मास का आखिरी दिन है, तो सभी राशि वाले इस दिन भगवान विष्णु, भगवान शिव और गणेश जी की पूजा जरूर करें। पूजा करने से क्या होता है कि हमारे कुंडली में ग्रहण की स्थिति अगर शुभ ना हो तो वह शुभ हो जाती है और उनकी अशुभता समाप्त हो जाती है। अक्सर आपने देखा होगा कि कई प्रकार की परेशानियां हमें आती हैं, हम भगवान की पूजा करते हैं तो परेशानी आसानी से निकल जाती हैं। वह अब जब कुंडली दिखाते हैं तो ग्रहण के बारे में पता चलता है कि कौन सा ग्रह हमारा कैसा है। लेकिन जब शुभ संयोग बनता है तो हम भगवान की पूजा करते हैं तो वह योग हमारा बहुत ही अच्छा हो जाता है और जो कुंडली में दोष होते हैं वह सारे दोष दूर हो जाते हैं। सिंह राशि में बहुत ही अच्छा दुर्लभ संयोग बन रहा है सूर्य, बुध और मंगल का। ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से अगर ये तीनों ग्रह इकट्ठे हों तो बहुत ही अच्छा शुभ योग माना जाता है। अगर सूर्य और बुध एक साथ आ जाएं तो सूर्य बुध आदित्य योग बनता है जो राजयोग माना जाता है। दोस्तों, इस दिन आप भगवान गणेश जी को हरी दुर्वा अर्पण जरूर करें। साथ ही आप भगवान गणेश जी को मोदक अर्पण करें। अब मैं आपको सात राशियों की जानकारी दूंगा, कौन कौन सी है वह सात राशियां बहुत ही भाग्यशाली। मेष राशि, कार्यों में सफलता, धन का लाभ, संतान का सुख, दाम्पत्य जीवन में खुशहाली रहेगी, भाग्य का साथ मिलेगा। भगवान शंकर की कृपा से जीवन बहुत ही खुशहाल रहने वाला है। मिथुन राशि, परिवार में अचानक खुशी का माहौल रहेगा, धन का लाभ तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में आपके जीवन साथी का भी यानी आपकी पत्नी का पति पत्नी में आपस में प्रेम बढ़ेगा। भाग्य आपका बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आने वाला समय आपके लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। तो भगवान शिव जी को आप पंचामृत अर्पण करें, साथ ही बेलपत्र, भांग, धतूरा जरूर अर्पण करें। साथ ही घर में आप कुछ चीजें ला करके रखें, जैसे त्रिशूल है, डमरू है, रुद्राक्ष है, भस्मी है, ये चीजें घर में ला करके जरूर रखें। प्रतिदिन भस्मी का टीका लगाने से अच्छे योग बन जाते हैं, कार्यों में सफलता मिलना शुरू हो जाती है। कर्क राशि, कर्क राशि वालों को विशेष ही लाभ मिलने वाला है। मान सम्मान बढ़ेगा, घर में खुशियां आएंगी, व्यापार और नौकरी बहुत ही अच्छी रहने वाली है।
मानसिक शांति रहेगी, आर्थिक समस्याओं से छुटकारा मिलेगा, कार्यों में सफलता, परिवार के सदस्यों में आपस में प्रेम बढ़ेगा, जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा और जीवन साथी का पूरा पूरा सहयोग भी आपको मिलेगा। सिंह राशि, दोस्तों जिस राशि में यह योग बन रहा है, भगवान शिव की कृपा से सिंह राशि वाले बेहद ही भाग्यशाली रहने वाले हैं। आपका जो भाग्य है सातवें आसमान पर रहेगा, ऊंचाइयों को छुओगे, व्यापार दिन दूना रात चौगुना चलेगा, पुत्र धन प्राप्ति का योग बनेगा, मान सम्मान बढ़ेगा, दूसरों की आप सहायता भी करोगे, दूसरों की सहायता भी आप करोगे। विशेष ही अच्छा योग बना हुआ है, पुत्र धन का योग बना हुआ है। साथ ही कई ऐसे कार्य हैं जो आपके अटके हुए हैं, वो अभी संपन्न होंगे। कैरियर संबंधित चिंताएं आपकी दूर होंगी अगर आप विद्यार्थी हैं तो। वही जातकाओं को भी विशेष लाभ मिलने वाला है, उनकी हर मनोकामना पूरी होगी। तुला राशि, जातक जातका यानी ये नाम के हिसाब से मैं राशिफल बता रहा हूं, लड़की हो पुरुष हो या स्त्री, दोनों के नाम से ये राशिफल है, दोनों को इसकी प्रकार का लाभ मिलेगा। तुला राशि भी बेहद ही शुभ रहने वाली है। नौकरी बदलने का आप विचार कर सकते हैं। व्यापार में लाभ के योग बनेंगे, संतान का सुख आपको मिलेगा, कार्यों में सफलता मिलेगी। किसी भी कार्य में आप जल्दबाजी ना करें, सोच समझ के काम करना है। धन लाभ होने के योग हैं, नौकरी और व्यवसाय में तरक्की के भी योग हैं। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा और आपका प्यार भी सफल होगा। लव लाइफ आपकी बहुत ही अच्छी रहने वाली है। इस समय हर कोई आपकी मदद करने के लिए आतुर होगा और वह सामने भी आएगा। धनुराशि, दोस्तों धनुराशि का योग बेहद ही शुभ और चौंकाने वाला रहने वाला है। धनुराशि वालों को अच्छी सफलताएं मिलेंगी, संतान का सुख भी मिलेगा, व्यापार में उन्नति मिलेगी, कर्ज से मुक्ति मिलेगी। अगर कोई बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं तो थोड़े इन्वेस्ट से आप शुरू करें, ज्यादा ना लगाएं। कार्यों में सफलता मिलना अभी से शुरू हो जाएंगी और जो कार्य अटके हुए हैं आपके, जो कार्य रुके हुए हैं, उनमें आपको भरपूर सफलता मिलेगी। वहीं आपके परिवार में खुशी का माहौल भी आने वाला है, कोई शुभ समाचार आपको मिलेगा। कुंभ राशि, नौकरी में तरक्की मिल सकती है, कोई नया प्रोजेक्ट हाथ लग सकता है। आप जिस कार्य में कर दिया, अपना कार्य करते हैं, दुकान करते हैं या व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं, कोई भी कार्य करते हैं तो आपको सफलता मिलेगी। वही आप ऑनलाइन कोई काम करते हैं, अर्निंग के स्रोत आपके बढ़ेंगे। अगर आप म्यूचुअल फंड वगैरह में पैसा लगाते हैं तो उसमें भी सफलता मिलेगी।
परिवार में माहौल अच्छा रहेगा। जो भी कार्य आप करना चाह रहे हैं वह कार्य आपका संपन्न होगा। भगवान शंकर की विशेष कृपा आपके ऊपर रहेगी। नौकरी और व्यापार के लिए यह समय किसी वरदान से कम नहीं है। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। वैवाहिक जीवन भी आपका बहुत ही अच्छा रहने वाला है। मीन राशि, कार्य क्षेत्र से किसी प्रकार की खुशखबरी मिल सकती है। परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। महीने के अंत में कोई शुभ समाचार मिलने को देखा जा सकता है। भाग्य का साथ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन या गृहस्थ जीवन बहुत ही अच्छा रहेगा। आपका जो मन है वह भगवान की तरफ रहेगा। कार्यों में सफलता मिलना आपको शुरू हो जाएंगी। वहीं आप किसी का सहयोग भी प्राप्त करेंगे और आप दूसरों की मदद भी करेंगे। दोस्तों, श्रावण मास में जो ये आखिरी दिन है, इस पूर्णमासी है, रक्षाबंधन है, तो भगवान सत्यनारायण की कथा करें, साथ ही भगवान शिव का पूजन भी करें, गौ माता का पूजन करें, जिससे आपके योग और अच्छे बन जाएंगे। कर्म करने से भाग्य बदल जाता है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। पूजा पाठ पर ध्यान दें। आप इस दिन घर के अंदर स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं। घर के अंदर पीली कौड़ी, गोमती चक्र और कमलगट्टा ला करके रखें। श्री महालक्ष्मी नमा मंत्र का जाप करके हाथ में पीली सरसों लेकर के ओम हनुमंते नमा बोल करके पूरे घर में डालें। इससे वास्तु दोष दूर हो जाता है। तो बहुत ही अच्छे योग हैं और ये राशियां जो मैंने बताई हैं आपको बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना।